डियर स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। आज date eighth of September 2020 class tenth subject social science इसका पार्ट Poltical science. आज का टॉपिक है Accomodiation In Belgium. जैसे कि इससे पहले हमने बेल्जियम और श्रीलंका के बारे में पढ़ा कि उनके आपस में कौन कौन से ऐसे ग्रुप्स थे जिनमें एक दूसरे के साथ डिफरेंस और डिस्क्रिमिनेशन हो रही थी रीजन के हिसाब से या लैंग्वेज के हिसाब से। तो क्योंकि हमारा मौजू जो है ये लेसन का वो था पावर शेयरिंग, तो इसमें ये चीज़ें हमें पढ़नी, स्टडी करनी ज़रूरी हैं। तो आज हमने बेल्जियम के बारे में ये पढ़ना है कि उसके बाद बेल्जियम ने कौन से रास्ते अख्तियार किए, कि उन्होंने ऐसे कौन से तरीके वज़ा किए कि they recognized the existence of regional differences and cultural diversities between 1970 and 1993, यानी उन्नीस सौ तिरानवे और 1970 इसके दरमियान ये डाइवर्सिटीज जो थी, आपस में इख्तलाफात जो थे, या कल्चरल थे या किसी भी रीजनल थे या ज़बान के हिसाब से थे, इनको दूर करने के लिए they amended their constitution four times. और बेल्जियम के लोगों ने सबकी कॉपरेशन से, तआवुन से वहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ था उसकी उन्होंने अमेंडमेंट की, यानी उसमें तरमीम की। ऐसी कुछ चीज़ें जो लॉ में लिखी गई थी उसको उन्होंने डिलीट किया, उसमें नई चीज़ें ऐड की। तो कितने टाइम? चार टाइम उन्होंने इसमें अमेंडमेंट लाई। As to work out an arrangement that would enable everyone to live together within the same country. यानी उन्होंने पुराने कॉन्स्टिट्यूशन में इसलिए जो एग्जिस्टिंग कॉन्स्टिट्यूशन था, जो एग्जिस्ट कर रहा था, उस कॉन्स्टिट्यूशन में उन्होंने अमेंडमेंट इसलिए लाई ताकि बेल्जियम के अंदर सभी लोग रहने वाले जो हैं उन सबको इक्वल राइट्स मिले सोसाइटी में रहने के लिए। यानी एक नेशन एक कंट्री, एक कंट्री के लोग जो हैं सबके साथ बराबर के क्या होने चाहिए, राइट्स, उन सबको इक्वली ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए। The arrangement they worked out is different is different from any other country and very innovative. Here are some of the element of the Belgians model. अब बेल्जियम के लोग जो हैं उन्होंने कौन से ऐसे एलिमेंट वज़ा किए, उनका जो मॉडल है वो हम देखते हैं कॉन्स्टिट्यूशन का। Constitution prescribes that the number of Dutch and French speaking ministers shall be equally in the central government. सबसे पहले उन्होंने ये बात कही कि जो भी वहाँ के मिनिस्टर जो हैं, चाहे वो फ्रांस के हों चाहे डच के हों, वो इक्वली ज़बान बोलने वाले सभी को इक्वली ट्रीट किया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट में। एक बात। दूसरा, some special laws require the support of majority of the members from each linguistic group.
यानी दूसरों ने एक और कानून बनाया कि special laws require the support of majority of members from each linguistic group यानी हर एक ज़बान बोलने वाले लसानी साहब से जितने भी जो ग्रुप हैं, उनकी अलग अलग के किसकी ज़रूरत है? सपोर्ट की ज़रूरत है, ताकि तब जाकर सब मेजॉरिटी में आएंगे। Thus no single community can make decision decision unilaterally यानी कोई भी ऐसी सिंगल कम्युनिटी जो होगी, वो डिसीजन किसी भी बिल का, किसी भी आइन का वो अलग अकेले में फैसला नहीं ले सकती है, जब तक वो सभी ग्रुप ना मिलेंगे आपस में। ये भी अमेंडमेंट होगी कॉन्स्टिट्यूशन में। फिर उन्होंने कौन सी अमेंडमेंट लाई? Many powers of the central government have been given to state government यानी बहुत से ऐसे इख्तियार थे जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट को सौंप दिए। Of the two regions of the country जो उस मुल्क के दो अलग रीजन्स थे, उनको उसने अख्तियार सेंटर ने अख्तियार सौंप दिए। The state government are not subordinate to the central government जिससे ये जाहिर होता था कि स्टेट गवर्नमेंट जो है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट की मातहत नहीं है। Brussels has a separate government in which both the communities have equal representatives. अब इसमें क्या देखा गया? इसमें यह देखा गया कि ब्रुसेल्स जो है, ये अलग एक गवर्नमेंट हाँ अलग गवर्नमेंट बनी and which both the communities have equal representation जिसके अंदर, यानी उस सरकार के अंदर दो कम्युनिटी जो थी, उनके इक्वल मेंबर थे, जो उसको लीड कर रहे थे। The French speaking people accepted equal representations in Brussels because the Dutch speaking community has accepted equal representations in the central government. जो बेल्जियम की सेंट्रल गवर्नमेंट बनी, जो सेंट्रल गवर्नमेंट बनी, सेंट्रल गवर्नमेंट में इक्वली डच स्पीकिंग वो ज़बान बोलने बोलने वाले लोग भी, उनके मेंबर भी आ गए और दूसरा फ्रेंच जो थे बोलने वाले उनके मेंबर भी आ गए इक्वली। तो ये बेटा आज का हमारा टॉपिक था किसके मुतल्लिक? बेल्जियम के मुतल्लिक। हमने इसमें ये पढ़ा कि बेल्जियम के अंदर जो डिस्क्रिमिनेशन थी, जो फ़र्क था, जो राइट्स पामाल हो रहे थे एक दूसरे के कमज़ोर ग्रुप के या कुछ माइनॉरिटी वाले लोगों के, इन्होंने बाद में आपस में ये इख्तलाफात दूर किए, एक दूसरे की प्रॉब्लम को एक्सेप्ट किया, रिस्पेक्ट दी, डिग्निटी दी और किसी भी तरीके से, किसी फेयर से, कोई ऐसी आ, किसी भी कंपल्शन से सोसाइटी में सबको जीने के लिए इक्वल राइट्स दिए। तो सेंट्रल गवर्नमेंट जो थी उसने पावर स्टेट को क्या किए, सौंप दिए और जो दो ग्रुप थे फ्रेंच स्पीकिंग बोलने वाले, डच स्पीकिंग बोलने वाले, इन दोनों के मेंबर्स सेंट्रल गवर्नमेंट में रखे गए। तो बेटा इसके साथ हमारा आज का ये टॉपिक कंप्लीट होता है। बाकी इंशाल्लाह हम कल पढ़ेंगे civil war. Thank you very much.